निकालता है तो उनको क्या प्रब्लम होने वाली है क्या नुकसान हो सकता है ये सारी वीडियो सारा डाउट ये वीडियो के मादम से आपको समझ में आएगा और क्लियर होगा ठीक है वीडियो को लाज तक जरूर देखे तभी आपको सही इंफोर्मेशन मिल पाएगी चलिए जानते हैं देखो पहले के जमाने में क्या होता था लोग सोचते थे कि जो व सबस्क्asma को बचा कर रखते थे ब्रकूय को निकलने नहीं देते थे देकिन यह पूरी तरह से गलत फैमी है आपका जो वीर बनने की प्रक्रिय को बनता ही रहता सरिर में वह भी dermet बात कर रहता है अगर आप थीन महने तक प्रशार को नहीं कर भथ को यह निकालते हो तो स्पाइल चीज आपका जो मुत्रासा है है वहां पर दर्द हो सकता है और लिंग दर्द हो सकता है पिता बनना चाहोगे तो वह चीज़े भी नहीं हो पाएंगी जो अगला मेन कारण है main जो है वो है सुक्रवानियों की संख्या है वो घट जाएगी तो अगर एक फुरुस्तीन महने तक अपनी वेरी को नहीं निकलता हैएए तो उसके kidney में भी सुजन आसकता है साथ ही साथ आपको ठकान की संख्या हो सकती है पुसकती है आप आने वाले समय में पीता भी नहीं बन पाओगे क्योंकि आपका जो सुप्राणव की जो संक्या है वह बिलकुल समाप्त हो जाएगी जिसके चलते हैं आपको यह समस्य हो सकती है तो प्लीज जो भी यह सोचते हैं कि हाँ मैं अपनी वीरी को इखटा करूं निकलने नदूरों कि रखूं है ना तो वह बिल्कुल भी ऐसा ना करें सही समय पे इन सब चीज़ों को ध्यान देज़े और अगर आप कंटीनीव रिलेसंसिप बनाते हो अपके में धोतीन बार होता है ऑप्ते में आपके बोड़ी माइड जो हर्मोन होता है बहुत है निन अच्छी आती है आपको इस तयाब की सभी बेनिफिट मिलने को मिलता है देखने को मिलता है ठीक है तो जो भी इस मिर्थे में है ना कि हम अपने वीरी को निकलने नहीं देंगे तो हमको ताकत मिलेगा कमजोरी नहीं होगी नहीं अच्छा आएगा तो यह सब चीजे गलत हैं इन सब के चीजों के बीच में आप मत पढ़िए ठीक है तो सही समय पे अपने वीरी को निकलना बहुत ज़रूरी है अगर आप नहीं निकालते हो तो फिर आपको नाइट फॉल की भी समस्या हो सकती है मिलते हैं ऐसी कुछ और वीडियो के साथ कुछ और जानकारी के साथ ओकी बाई